नमस्कार मैं शिवानी और आप देख रहे हैं दखबरदार नियूंज सागर के उपनगरेक शेत्र मकरोनिया में व्यवसाईयों और आम लोगों द्वारा जो अतिक्रमन कर लिया गया था उन पर जिला प्रशासन के नित्रित्व में अतिक्रमन हटाने की कारेवाही की गई इस दौरान नगरपाली का मकरोनिया वो पुलिस विभाग में शक्ति के साथ कारेवाही को अंजाम दिया शेत्र में जिन व्यापारियों ने शास्किय नालों पर अतिक्रमन किया था उन्हें JCB से हटाया गया वहीं गंभीरियास्तित रविदास मंदिर ज्वारा जो जमीन पर अवैध अतिक्रमन किया गया था जिसे प्रशासन ने मंदिर सदस्यों को तीन दन में अतिक्रमन हटाने की बात कही है इस दोरान सागर SDM संतोष चंदेल ने बताया कि यह कारिवाही CM हेलप लाइन में शिकायत होने के बाद शुरू की गई है जो आज सुबह 10 बजे से लगातार जारी है और अब यह प्रक्रिया सतत जारी रहेगी इसके अलावा रविदास मंदिर के पास खेल मैदान स्विकलत है इसलिए यह कारिवाही की गई कारिवाही के दोरा नायाप तहसीलदार सोनम पांडे, नगरपाली का सीमो विश्विनात, मकरोनिया टी आई जेपी सिंग और राजस्व विभाग के सभी स्टाफ पटवारी और आई मौजूर थे सागर से अनिल वर्मा के साथ सल्मान कुरैशी की रिपोर्ट देखते रहिए तक खबरदार न्यूज नमस्कार उस अतिकरमान को हटा रहे हैं तो कुछ चिन है ते निस्थानों को क्यों हटाया गया है जब कई लोग ने अतिकरमान कर रहा है और ऐसा ड्राइब जो है हर आट-दस दिन में होगा जो भी अतिकरमान चिन्नित हुए हैं उनको करम बदर इस तरह पर हटाना है जो कि यहां प के सामने और भी मकानों के अतिकरमान थे जो पहार फैंसिंग कर दी गई हैं वो क्यों हटाया जा रहे हैं उसमें जितने आज दिन दियाल में हटाया गया उनकी सीम हेल्प लाइन पे लगी हुई थी सीम हेल्प लाइन से बार बार कहनने के बाद ही वह नहीं अटाने के उनको बताता हूं और उसमें जो भी है उसको कठोता से हटाया जाएगा इसके पहले भी अध कर्वाई देखने को बहुत सारे अजिश्चना में नगर पाली का मकरोनिया में हटाये थे अभी आज से फिर एक करमण का शुरू हुआ है अभी जो ब्यौसाइक रिकल्चर लें नहीं हुआ हुआ